हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Kerala T20 Trophy की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है डीसीए कोझिकोडे और डीसीए कजारागोडे के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कप्तानशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको बुखातिर टी ट्वेंटी के वीडियो मिलेंगे, इसके साथ साथ यहाँ से आपको मदीना टी ट्वेंटी के टी ट्वेंटी कप के वीडियो मिलेंगे। तो बहुत सारे अच्छे मैचेस के वीडियो यहाँ पर आपको मिलने वाला है। तो यूट्यूब चैनल को Subscribe करना है, साथ ही में हमारे telegram channel से नहीं जुड़े तो बहुत कुछ मिस करें, क्योंकि टेलीग्राम से ही आपको वीडियो की अपडेट, लाइनअप की अपडेट, बैटिंग ऑर्डर, इसके साथ सब्सटीट्यूट प्लेयर लिस्ट, इसके साथ जो प्लेयर अवेलेबल नहीं रहते उनके रिकॉर्ड वगैरह दिए जाएंगे। और आखिर में हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो आपको telegram channel पर प्रोवाइड की जाएगी। टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से telegram channel को आपको ज्वाइन करना रहेगा। तो बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच, अ, दोपहर में एक बजे Saint Xavier's college ground Thumba India में खेला जाएगा, जहां पर इक्वली सपोर्टेड पिच है। रन्स हालांकि शुरुआत की मैचेस के अंदर 170 के आसपास भी रन्स बने और इवन 52 रन के अंदर भी टीम ऑल आउट हो गई है। तो यहाँ पर कंडीशन के हिसाब से यहाँ पर, अ, चेंज देखने को मिलेगा। बाकी एवरेज I think 140 के आसपास यहाँ पर रन्स बनने चाहिए। चेजिंग की बात की जाए तो 32 में से 12 मैच यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, चेजिंग करते हुए यहाँ पर ब-, 20 बार मैच खेली गई थी। और ये जो आंकड़े हैं ये इसकी पहले पिछले टूर्नामेंट के आंकड़े हैं। तो यहाँ पर ना ज़्यादातर चेजिंग करने वाली टीम को आसानी रहती है, तो टीम टॉस जीत के पहले चेज करना पसंद कर सकती है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम KOD की। दो मुकाबले खेले, जहाँ से एक मुकाबला इन्होंने जीता है, एक मुकाबला इन्होंने हारा है। पहला मुकाबला जीत कर आए थे और लास्ट मुकाबला हार कर आए थे। ओपनिंग की बात की जाए तो एम काशीनाथ और इनके साथ रोहन कुन्नुमल दोनों ने ओपनिंग करवाया। काशीनाथ की बात की जाए तो पहली मैच के अंदर 16 किए, दूसरी मैच के अंदर जीरो पे आउट हुए। रोहन कुन्नुमल की बात की जाए तो ये पिछली दोनों मैच के अंदर हमारे कप्तान वाइस कप्तान है और आगे भी इसी प्लेयर को हम लोग कप्तान या वाइस कप्तान करेंगे। I think पिछले दोनों मैच के हमारे वाइस कप्तान ही है, लेकिन आज की मैच के लिए आपके लिए कप्तान और वाइस कप्तान दोनों की चॉइस से कर सकते हैं। आकाश केपी ने लास्ट मैच के अंदर जीरो रन किए और पहली मैच के अंदर ये तीन रन बना पाए थे। अ, बाकी देखो ओवरऑल की बात की जाए तो यहाँ पर पैंसठ मैच के अंदर करीब सड़तीस के एवरेज से सोलह सौ बयालीस रन है, इक्यावन विकेट निकाली उस दौरान इन्होंने एक सौ उनचास ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। यहाँ पर दोनों मैच के अंदर ओवर्स करवाए नहीं, लेकिन जरूरत पड़ने पर ओवर्स करवा सकते हैं। इसके साथ बात करते हैं हम लोग यहाँ पर मोहम्मद असलम की, जिन्होंने सोलह रन किए लास्ट मैच के अंदर। एक्सेप्टेशन है इनकी कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करवाएंगे, लेकिन दोनों अभी तक दोनों मैच के अंदर ओवर्स नहीं कराए। पिछली बार ये दो मैच खेले थे, जहाँ पर एक बार एक विकेट निकाला था, एक बार दो विकेट निकाला था। बैटिंग से भी बैटिंग से तो हालांकि काफ़ी अच्छा खेलते हैं, तो कहीं ना कहीं असलम को आप लोग डिफरेंशियल में ले सकते हैं। एक्सेप्टेशन है यहाँ के ओवर्स वगैरह करवा सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर वी अभिराम थोड़े से नीचे खेले, मिडल्स में खेले, जीरो पे आउट हो गए। पहली मैच के अंदर पंद्रह रन हालांकि जरूर किए थे। ओवरऑल सिक्सटी सेवन मैच के अंदर करीब सत्ताईस के एवरेज से यहाँ पर तेरह सौ पचास रन है और बीस विकेट है। इसके साथ अक्षय सजीत, इनसे मुझे थोड़ी बहुत एक्सेप्टेशन थी यहाँ पर। विकेट कीपिंग सेक्शन से चौंसठ मैच में करीब अट्ठाईस के एवरेज से यहाँ पर पंद्रह सौ तिरपन रन, सात विकेट है। तो यहाँ पर देखो वी अभिराम, सजीत, इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं, क्योंकि मैं असलम को मैं सजेस्ट करूंगा इनको लेके जाना है, या वी अभिराम या सजीत, इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। के वी श्रेयस ने लास्ट मैच के अंदर फिफ्टी फोर रन किए, साथ में तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी निकाला था, इनको हमें लेके जाना है। ये बंदा काफ़ी तगड़ा है यहाँ पर, और ये चीज़ मैंने आपको पिछली मैच के अंदर भी बताया था इस प्लेयर के बारे में। इसके साथ नजल इंपॉर्टेंस डेफिनेटली लेके जाना है, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाली। अद्वित एन की बात की जाए तो इसके ऊपर हमने लास्ट मैच के अंदर रिस्क लिया था, क्योंकि पहली वाली मैच के अंदर इन्होंने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करवाई थी, चाहो तो रिस्क ले सकते हैं एक बार फिर से। अखिल देव लास्ट मैच के हमारे लिए बहुत बड़े ट्रम्प कार्ड रहे, इन्होंने विकेट भी निकाला, चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट निकाला था, पहले मैच के अंदर एक विकेट निकाला था, और इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, बहुत सारे लोगों ने इनको अवॉइड किया था और उसका हमें सबसे बड़ा बेनिफिट्स मिला। लास्ट मुकाबला पूरा वन साइडेड था और इसी के बेसिस पर हम लोग इनको एक बार फिर से लेके जाएंगे। बाकी सफ़ीर तो डिफॉल्ट पिक है, ये सबकी टीम के अंदर रहेंगे और हमें इनको लेके भी जाना है। रिजवान के ऊपर भरोसा किया था लास्ट मैच के अंदर हमने, लेकिन ये रिजवान ने धोखा दे दिया। तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेटलेस रहे, थोड़ी बहुत पिटाई भी हुई थी इनकी अच्छी खासी। ओवरऑल पचानवे मैच के अंदर करीब तेईस की वजह से सोलह सौ उनतीस रन के साथ नवासी विकेट भी है। तो एक्सेप्टेशन के अनुसार इन्होंने पूरी ओवर्स तो करवाई, लेकिन विकेट नहीं मिला। बाकी आप लोग आगे भी इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं, ये ओवर्स हर मैच के अंदर पूरी करवाएंगे। स्टार्टिंग की बात की जाए तो यहाँ पर मोहम्मद एस वी और डेथ यहाँ पर अद्वित हैन ने स्टार्ट किया था। डेथ ओवर्स में यहाँ पर अद्वित हैन और अखिल देव डी, तो ये बंदा यहाँ पर स्टार्टिंग और डेथ दोनों में आता है, ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर अवेलेबल रहेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह मैं आपको टेलीग्राम में देने वाला हूँ। telegram channel से जुड़े रहेगा ताकि अपडेट वगैरह आपको जल्दी से मिलती रहे। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम के की, दो में से एक मुकाबला जीता, एक मुकाबला हारा। ओपनिंग में यहाँ पर इश्तियाक हुसैन पोयकरा के साथ यहाँ पर जगन्नाथ एमआर ने ओपनिंग करवाया था। जगन्नाथ एमआर जो कि लास्ट मैच के अंदर रिटायर्ड हर्ट हो गए थे, कुछ ना कुछ इनके इंजरी इश्यू था, तो शायद ये मैच के अंदर अवेलेबल रहेंगे या नहीं रहेंगे कंफर्म नहीं कह सकते। बाकी पहले मैच के अंदर उनतीस रन करके हमको एक काफ़ी अच्छा एडवांटेज दिया था, क्योंकि इनका भी सिलेक्शन पहले मैच के अंदर कम था। विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे, अभी के लिए हम लोग इनको होल्ड पे रखते हैं क्योंकि अवेलेबल नहीं रहेंगे नहीं रहेंगे कंफर्म नहीं कह सकते। पोयक करा के ऊपर भरोसा कर सकते हो। पहले मैच के अंदर छियालीस रन की एक अच्छी पारी खेली थी। इसके साथ बात करते हैं हम लोग यहाँ पर अब्दुल फरहान टीके, तो ये टीके दूसरी मैच के अंदर भी नहीं टिके। पहली मैच के अंदर नौ रन, दूसरी मैच के अंदर दो रन, और इनका ऐसा ही है, पिछले टूर्नामेंट भी कुछ ऐसा ही रहा था। लेकिन इस परफॉर्मेंस के लिए भी रेडी रहेगा क्योंकि कभी भी यहाँ पर पचास साठ रन की पारी खेल सकता है, जो कि इन्होंने पिछली बार छियासठ रन किए थे, तो ऐसा कुछ हो सकता है। खेलेगा ये टॉप में हंड्रेड परसेंटेज। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर पल्लम अनफल की, तो इनकी बैटिंग नहीं आई, बैटिंग आई जीरो पे आउट हो गए, ओवर्स नहीं करवाया। बाकी ओवर्स करवाएगा, लास्ट में के कंडीशन के हिसाब से इनको ओवर्स करवाने की जरूरत पड़ी भी नहीं। बाकी ये ओवर्स हर मैच के अंदर करवाते हुए दिखेंगे आपको, क्योंकि लास्ट मैच तो ये इतने में ही निपट गए थे।
<laughs> और सामने वाली टीम काफ़ी अच्छे से यहाँ पर इनको चेंज कर लिया था। तो पल्लम अनफल आपको ओवर्स करवाते हुए दिखेंगे इनको एज अ प्लेयर के साथ। कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की डिफॉल्ट पिक है, ज़्यादातर जनता के कप्तान वाइस कैप्टन रहेंगे। कैफ को ले सकते हैं, कैफ थोड़े से नीचे खेलते हैं लेकिन इनसे एक्सेप्टेशन जरूर रहेगी, काफ़ी क्लास प्लेयर है ये भी बंदा आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा। तो जगन्नाथ शायद अवेलेबल नहीं रहेंगे तो हम लोग यहाँ पर कैफ को लेके जा सकते हैं। शाबिर सनद ने लास्ट मैच के अंदर इक्कीस रन किए, जो कि लास्ट मैच की हाईएस्ट रन की पारी थी। बाकी ओवरऑल छः मैच के अंदर करीब पैंतीस के एवरेज से एक सौ बहत्तर रन है। खेलता वैसे ही तीसरे चौथे नंबर पर है। कि अभिजीत की बात करते हैं, अभिजीत ने एक विकेट निकाला, दस रन किए, ओवरऑल दस मैच के अंदर छः विकेट है, चाहो तो रिस्क ले सकते हैं। बाकी मंजूनाथ के ओके ओके जीएल में लेना है। इसके साथ यहाँ पर Shri Hari S Nair very important pick, इस प्लेयर को ड्रॉप नहीं कर सकते हम लोग। बाकी आप लोग चाहो तो एक रिस्क आप लोग यहाँ पर अब्दुल फैज़ के ऊपर भी ले सकते हैं, इन्होंने भी ओवर्स नहीं करवाई। तो देखो लास्ट मैच के कंडीशन के हिसाब से बहुत सारे अच्छे गेंदबाजों ने ओवर्स नहीं करवाई, ये थोड़ा सा मुझे डिफिकल्ट लगा क्योंकि कंडीशन अगर ऐसी है कि सामने वाली टीम को अगर आपने तिरपन रन का टारगेट दिया है तो वहाँ पर आपके जो मेन गेंदबाज है उनको ओवर्स पहले देनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारा एक्सपेरिमेंट किया लास्ट मैच के अंदर इस टीम ने। बाकी श्री हरि एस नायर, अब्दुल फहीज़ और अब्दुल यहाँ पर पल्लम अनफल, ये तीनों आपको गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इसके साथ मोहम्मद जसील ने एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई जहाँ पर विकेट लेस रहे। ओवरऑल 205 मैच के 177 विकेट है, चाहो तो रिस्क ले सकते हैं क्योंकि ये पूरी ओवर्स करवाएगा। नीतीश भी ने भी एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, बाकी ये भी यहाँ पर पूरी ओवर्स करते हुए दिखेंगे। स्टार्टिंग ओवर्स की बात की जाए तो यहाँ पर एम जसील और नीतीश भी स्टार्ट किए थे और डेथ ओवर्स की बात की जाए तो यहाँ पर अब्दुल फहीज़ और पल्लम अनफल यहाँ पर डेथ ओवर्स में आ सकते हैं। देखो लास्ट मैच के अंदर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी नहीं हुई, ये आंकड़े जो है इसके पहली मैच के हैं डेथ ओवर्स के, और ये दोनों ही लगभग लगभग आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर अवेलेबल रहेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे, टेलीग्राम से जुड़े रहेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से ज्वाइन करना है अभी के लिए। देखते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना हो, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग यहाँ पर मोहम्मद कैफ को लेके जा रहे हैं। यहाँ पर देखो जगन्नाथ एमआर का सिलेक्शन ज़्यादा है यहाँ पर, लेकिन ये अवेलेबल रहेंगे या नहीं रहेंगे कंफर्म नहीं है। हालांकि ये अगर लाइनअप में दिखती है तो हम लोग यहाँ पर कैफ की जगह पर इनको लेके जाएंगे। इसके अलावा अगर यहाँ पर मोहम्मद अजहरुद्दीन खेलते हुए नजर आए तो ये सीधे आपके कप्तान या वाइस कैप्टन होने चाहिए। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर मोहम्मद असलम और यहाँ पर रोहन कुन्नुमल को लिया है। ये थोड़ा सा रिस्क है, लेकिन मैंने इनके ऊपर भरोसा किया है क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं एक्सेप्टेशन है इनसे एक आधी ओवर्स की। इसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर पल्लम अनफल, इनके साथ यहाँ पर नीतीश भी, इनके साथ यहाँ पर श्रेयस कीवी और इनके साथ यहाँ पर मोहम्मद रिजवान हमारी टीम में रहेंगे। यहाँ पर आप लोग जसील को ले सकते हैं। बाकी ये एक रिस्क लिया है, वैसे लास्ट मैच के अंदर भी हमने रिस्क लिया था, यहाँ पर भी ले रहे हैं। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर अब्दुल फहीज़, इनके साथ पल्लम सॉरी पी नज़ल, इनके साथ यहाँ पर एम सफ़ीर और एस एस नायर को लिया है। यहाँ पर आप लोग देवड़ी या अभिजीत, इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। ये दोनों आपको पूरी ओवर करते हुए दिखेंगे। टीम की बात करते हैं तो कप्तान पल्लम अनफल, वाइस कैप्टन यहाँ पर रोहन रोहन कुन्नुमल है। आप लोग इनको रोटेट भी कर सकते हैं, मतलब कुन्नुमल को कप्तान करके पल्लम अनफल को आप लोग वाइस कप्तान कर सकते हैं। ये दोनों सबसे सेफ है यहाँ पर।
स्मॉल लीग के लिए, स्मॉल लीग की बात की जाए पर दो मेंबर, तीन मेंबर, चार मेंबर तक इन्हीं दोनों प्लेयर को आपको कप्तान वाइस कैप्टन करना है। बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग कुछ प्लेयरों के ऊपर रिस्क ले सकते हैं, जो कि मैंने आपको वीडियो के अंदर बताए हुए हैं। बाकी टीम इस तरह से रहेगी। इसमें लाइनअप के बाद अगर कुछ चेंजेस नहीं रहता है तो हमारी टीम यही रहेगी। अगर कुछ चेंजेस रहता है तो उसकी आखिरी अपडेट और इसके साथ साथ मेरी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम आपको टेलीग्राम में दी जाएगी। टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक शेयर कॉमेंट के साथ यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, ताकि आपको जल्दी से जल्दी नेक्स्ट वीडियो मिल जाए। इसके अलावा हमारे एक और चैनल भी है FDC11, इसको आप लोग Subscribe कर लो ताकि वहाँ पर आपको Quality Matches यानी कि आईपीएल के वीडियो मिलेंगे, आगे आने वाले वर्ल्ड कप के वीडियो, और इसके साथ साथ यहाँ से आपको इंटरनेशनल मैचेस के वीडियो मिलेंगे। उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज की दिन की बात की जाए तो यहाँ पर आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान का जो मुकाबला होने वाला है उसका वीडियो और आईपीएल का वीडियो अपलोड किया हुआ है, तो जल्दी से जाके देख लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।